जय साई राम, नमस्कार।
जय साई राम, नमस्कार।
मैं सूरी आज आपको बताने वाला हूँ 10 जून 2024 का उपाय।
मैं Brij mohan suri स्वागत कर रहा हूँ आपका आपके इस चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं कि बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल रहता है कि हमारे सामने वाला व्यक्ति हमसे प्रभावित हो।
आज सोमवार है और सोमवार का उपाय आपके चंद्र को उच्च कर देगा। आज आप दूध और चावल का दान कीजिए। दूध और चावल का दान किसी धर्म स्थान में किसी गरीब को या किसी जानवर को, पशु पक्षी को किसी भी तरह से करें दूध का दान।
बहुत सारे दुकानदार चाहते हैं कि हम जो ग्राहक आते हैं, कस्टमर आते हैं, वो हमसे प्रभावित हो और हम जो कह रहे हैं उनको सही लगे।
इसके अतिरिक्त यदि कोई आपका सवाल है तो व्हाट्सएप कीजिए और यदि आप अपनी जन्म कुंडली दिखाना चाहते हैं तब भी व्हाट्सएप कीजिए।
ऐसे ही जो सेल्समैन हैं या फिर जो इंश्योरेंस का कार्य करते हैं, बिजनेस करते हैं, हर व्यक्ति चाहता है।
नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।
आजकल तो बच्चे भी चाहते हैं कि हमसे सब प्रभावित हों, सामने वाला हमारी ओर आकर्षित हो और जो हम बात कर रहे हैं वो सामने वाले को अच्छी लगे। तो ऐसा क्या करें कि जिससे हमारी बात सामने वाले को अच्छी लगे। अब माँ बाप अपने बच्चों को कुछ कहें तो बच्चों को लगे कि माँ बाप बिल्कुल सही कह रहे हैं, ऐसा क्या करना चाहिए? तो मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी नायाब धार्मिक उत्तम वस्तु नहीं कहूँगा, परमात्मा का आशीर्वाद कि जिसे धारण करने से आपके सामने वाला व्यक्ति आपकी बात से प्रभावित होगा, आपकी ओर आकर्षित होगा और आपका प्रत्येक वह कार्य करेगा जैसा आप चाहते हैं। ये एक तरह का, एक तरह से वशीकरण की तरह होगा। वशीकरण तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन आकर्षण जरूर होगा, क्योंकि बॉडी में इससे एक विशेष वाइब्रेशन बहती है जो हमारी बॉडी से फिर कुछ किरणें निकालती हैं और वो वेव सामने वाले को की ओर जाती हैं तो वो हमारी बात से प्रभावित हो जाता है। जैसे करंट होता है ना, करंट निकलता है तो बल्ब जलते हैं, लाइट्स जलती हैं, और यदि किसी का हाथ लग जाए तो वो करंट उसे लग जाता है, या तेज धारा का जो करंट होता है उससे थोड़ी दूर भी हाथ हो तो वो अपनी तरफ खींच लेता है। ऐसे ही हमारी बॉडी से जब वेव्स निकलती हैं तो सामने वाले व्यक्ति को टच करती हैं तो हमारी बातों से वो प्रभावित हुए बिना नहीं रहता है। तो सावन के महीने में हमने तैयार किया है एक मुखी रुद्राक्ष। एक मुखी रुद्राक्ष हवन यज्ञ पाठ पूजा करके जब आप इसको धारण करेंगे, क्योंकि ये हवन हुआ हुआ है, सिद्ध हुआ हुआ है, तो इसको धारण करने से आपकी बॉडी से जो वेव्स निकलेंगी वो सामने वाले को एकदम प्रभावित करेंगी और वो आपकी हर बात को मानेगा। जैसे आप यदि दुकानदार हैं, कुछ दिखा रहे हैं तो सामने वाले को लगेगा कि बिल्कुल आप सही कह रहे हैं और मुझे ये वस्तु लेनी चाहिए। आप टीचर हैं तो बच्चों को बात समझ लगेगी, माँ बाप हैं तो बच्चों को आपकी बात समझ लगेगी, व्यापारी हैं तो जो डील आप दे रहे हैं वो सामने वाले को बिल्कुल समझ लगेगी और अच्छी लगेगी। तो ये एक नायाब तोहफा है परमात्मा की तरफ से। वैसे भी कहते हैं कि यदि रुद्राक्ष धारण करें तो हमारी बॉडी में बहुत अधिक शक्तियों का वास होता है, हम निरोग रहते हैं और वातावरण में जो पॉजिटिव वाइब्रेशंस हैं, वेव्स हैं, वो हमारी बॉडी में आती रहती हैं। तो आध्यात्मिकता की दृष्टि से इसके बहुत अधिक मायने हैं। तो मैं समझता हूँ कि आपको ये रुद्राक्ष, क्योंकि हवन करके, पाठ पूजा करके हमने तैयार किया है, आप इसको धारण करें। कोई इसका परहेज नहीं होता है। आप इसको निर्मल मन से धारण कीजिए, निर्मल मन से प्रभु की शक्ति मानते हुए धारण कीजिए, तो आपको कोई इसका खास परहेज नहीं करना है। इसको धारण कीजिए, परमात्मा की शक्ति आपके साथ रहेगी, भक्ति आपके साथ रहेगी, क्योंकि इसको धारण करने से परमात्मा की भक्ति भी मिलेगी और नेगेटिविटी दूर होगी और बुरे कर्मों से हम बचे रहेंगे और सामने वाले को प्रभावित कर सकेंगे, हमें लाभ भी मिलेगा और परमात्मा के अति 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 करीब जाएंगे। और जब व्यक्ति परमात्मा के करीब जाता है तो बुरी आदतें भी छूटने लगती हैं। तो इसको धारण कीजिए। इसकी कीमत हमारे संस्थान से जो है हवन यज्ञ सिद्ध करके ग्यारह हज़ार रुपये है। मंगवाना हो तो आप इसी नंबर पे गूगल पे कीजिए, व्हाट्सएप करके आप पूर्ण जानकारी ले सकते हैं। इसके अतिरिक्त यदि कोई सवाल हो तब भी व्हाट्सएप कीजिए। और यदि आप अपनी जन्म कुंडली दिखाना चाहते हो, चाहते हो कि योग देखें कि कुंडली में कौन सा है, कैसे क्या करें, तब भी व्हाट्सएप कीजिए। नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।